हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आलोक बाजपेयी, मैं आपका जीएस एजुकेटर और हिंदी एजुकेटर। आज हिंदी का एक ट्रिक मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं जो आपका वर्णमाला से रिलेटेड है। बहुत बढ़िया ट्रिक है। ट्रिक से पहले आप लोगों को बताना चाहूंगा, मेरी डेली सात बजे आप लोग अनअकैडमी लर्नर ऐप पर क्लास जरूर किया करो। फ्री क्लास होती है एकदम, सारे विद्यार्थी कर सकते हो। अब देखिए जो हिंदी की ट्रिक है वो क्या है। हम लोग जानते हैं जब व्यंजन की बात करते हैं तो कहते हैं यार व्यंजन तीन तरीके के हो जाते हैं। व्यंजन की बात करते हैं तो कहते हैं व्यंजन तीन तरीके के। एक कह देते हैं अंतस्थ व्यंजन है, अंतस्थ व्यंजन है। दूसरा हम लोग कह देते हैं यार स्पर्श व्यंजन है, और तीसरा कह देते हैं ऊष्म व्यंजन है। नॉर्मली ये हम लोग तीन प्रकार के कहते हैं। अब इसमें जो स्पर्श व्यंजन है इनकी संख्या होती है पच्चीस। कैसे पच्चीस होती है वो ध्यान से समझना, ठीक है। हम लोग कहते हैं ये पांच वर्गों में डिवाइड है, का, चा, टा, ता और पा, ठीक है। बहुत ध्यान से समझिएगा। का वाले हो गए का, खा, गा, घा और अंगा। चा वाले हो गए चा, छा, जा, झा और अय्या। टा वाले हो गए टा, ठा, डा, ढा और णा। ता वाले हो गए ता, था, दा, धा और ना। पा वाले हो गए पा, फा, बा, भा और मा, ठीक है। ये स्पर्श व्यंजन है, गिनोगे तो एक वर्ग में पांच, वर्ग कितने हैं पांच, भाई एक वर्ग में पांच है, वर्ग कितने हैं पांच, तो फाइव इंटू फाइव कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। तो स्पर्श व्यंजन ट्वेंटी फाइव। अब सवाल ये उठता है कि कौन सा तालु से है, कौन सा कंठ से है, कौन सा मूर्धा से है। तो एक कोड याद रखो, बस आप लोग का, चा, टा, ता, पा के सामने एक लिख दो बस, के टी एम डी ओ, बस ये याद रखना, के टी एम डी ओ। का से का वर्ग और के से कंठ, का वर्ग वाले कंठ व्यंजन। चा से क्या हो गया भाई, चा वर्ग, और टी से तालव्य, तो तालव्य व्यंजन तालु से निकलने वाला कौन सा ध्वनियां हो गई, चा वर्ग। चाचा जा जा या कोई भी आ जाए तालव्य लगाना है। टा वर्ग वाले क्या हो गए, एम से मूर्धन्य, टाटा डा डा कुछ भी कहोगे मूर्धन्य व्यंजन हो गया, एम से मूर्धा हो गया। ता वाले ता से ता वर्ग, डी से दंत, ता था दादा ना, ये सब आपके क्या हो गए, दंत व्यंजन हो गए। फिर आपका पा, पा वाला क्या होगा, ओ से ओष्ठ हो गया, पा फा बा भा मा, तो ये आपके ओष्ठ व्यंजन। तो काचा टाता पा के सामने के टी एम डी ओ अगर लिखा है तो कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ, ये सब आपके निकल आएंगे इजिली, रटने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा ट्रिकी है, ट्रिक होकर के आप इसको याद कर लीजिए, एक सवाल नहीं गलत करके आओगे और कम से कम दो तीन क्वेश्चन आपको जरूर मिलते हैं इस पार्ट से एग्जाम में, नहीं तो एक तो हर हालत में। ओके, थैंक यू एवरीवन। इसी तरीके के ट्रिक के साथ में हम आपके साथ में जुड़ते रहेंगे। Thank you.